कथित रूप से चमतकार दिखाने का दावा करने वाले बागेश्वर धाम के बाबा धीरेंदर शास्री ने एक बार फिर एक विवादित बयान दिया है उन्होंने अपने दर्बार में कहा है कि तुम हमारा साथ दो हम हिंदु राष्ट देंगे उन्होंने आगे कहा कि तुमें सौगंध है सनातन की अपने अपने घर पर चूड़ी पहन कर मत बैठो अपने अपने इमान की एक बुदु ही सनातन का हो अप्चूडी पहन कर घर पर बैठो विन लोग बागेसरड़ बाभा सवास्तर का जंदा कावल हैं जया है वहिंकर दीदिये बाभा बाभेसर बाभा, अउनल जीनेंद घर खूटवी सनातन भागेसरड़ भाभा मिस हन्मान जी केबल भागेसरड भां पर अभली उठाएन की बात नहीं प्रतेक सनातमी परवली उठाई है अब बाहर निकल करके बताना ही पड़ेगा आपको बता दे कि धीरेंदर शास्त्री पर गथित चमतकार की आड में अंदुविश्वास और जादू टोना फैलाने का आरोप लग रहा है और अब इसी को लेकर खुद देश के कई संतों ने बागेश्वर बाबा पर कई सवाल खड़े किये हैं इसी कड़ी में 36 गड़ के बिलास्पूर पहुंचे शंकराचार अविमुक्तेश्वर अनंद ने धीरेंदर शास्त्री के दरवार को चुनोती दी है और उनसे कहा है कि अगर उनके पास शक्ती है तो वो जोशी मठ की दरारे रोक दे हम उनके लिए फूल विछाएंगे हम उनको फूल विछाएंगे कि आओ और यह जो मकान में दरार आ गई है हमारे मठ में आ गई है उसको जोड़ दो नहीं समझा, हम फूल विशा करके उनको लियाएंगे और फिर जुक करके पलकों पर विशा करके उनको वापस करेंगे दिखाओ न चमतकार, हम लोग तो सारे देश की जनता चमतकार चाहती है कि कोई चमतकार हो जाए आपको बता दे कि धीरेंदर शास्त्री के मुद्दे पर संत समाज अब दो खेमों में बटा हुआ नजर आ रहा है कुछ संत बागेशवर बाबा के चमतकारों को चुनोती दे रहे हैं तो कुछ उनके समर्थन में खड़े नजर आ रहे हैं आपको बता दे कि ये पूरा विवाद धीरेंदर शास्त्री के नागपूर में लगे दरबार से शुरू हुआ दरशल नागपूर में अंदुविश्वास निर्मूलन समिती ने धीरेंदर शास्त्री को अपने चमतकार साबित करने की चुनोती दी थी और धीरेंदर पर शमतकार की आड़ में अंदुविश्वास फैलाने का आरोप लगाया था